नमस्कार, महत्वा कांग शी व्यक्तियों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है, जहां हम आपको वित्तिय सफलता प्राप्त करने के लिए ज्यान और रन्नीतियों के साथ सशक बनाते हैं। आज हम आपके लिए शीश दस नियम प्रस्तुत करते हैं, जो आपको सम्रिद्धी के मार पर ले जा सकते हैं। धन के निर्मान से लेकर अपने वित्त को बुद्धिमानी से प्रबंधित करने तक, ये नियम आपको वित्तिय स्वतन्थता की सही रास्ते पर स्थापित करेंगे। तो, आए वित्तिय सफलता की दुनिया में गोता लगाएं। नियम वन, स्पष्ट लक्षय निर्धारित करें। अपने वित्तिय लक्षयों को परिभाशित करें और उन्हें प्राप्त करने के लिए एक रोड में बनाएं। चाहि घर खरीदना हो, व्यासाय शुरू करना हो या आराम से सेवानिवरित होना हो, स्पष्ट लक्षय आपको घ्यान और दिशा प्रदान करेंगे। नियम 2. अपने साधनों की भीतर जियो, अपने साधनों की भीतर रहना और अत्यदिक कर्ट से बचना आवश्यक है। जितना कमाते हैं उससे कम खर्च करें और जरूरतों को प्रात्र मिक्ता दें। वित्ती स्थिर का सुनिश्चित करने के लिए बचट बनाने और अपने खर्चों पर नजर रखने जैसी अच्छी धन प्रबंधन आदते विक्सुत करें। नियम 3. बचट और निवेश नियम 3. बचट और निवेश के बारे में हैं। अपात स्थिती और भविश्य के लक्षियों के लिए अपनी आई का एक हिस्सा अलग करके बचट को एक नियमित आदत बनाएं। अपने धन को बढ़ाने के लिए विभिन निवेश विकल्पों का अन्वेशन करें, जैसे स्टॉप, बॉन्द, रियल एस्टेट और सेवा निवर्थी खाते। नियम चार, अपनी आई में विविदता लाएं, आई के केवन एक स्रोट पर निर्भर रहना जोखिंивать भरा हो सकता है। नियम नमर चार, आपको अपनी आई में विविदता लाने की सलाह देता है। एक तंख्वाह पर अपनी निर्भारता को कम करते हुए आयक्यातिरिक्ट स्रोथ उत्पन करने के लिए साइड हसल, फीलासिंग या व्यवसाय शुरू करने पर विचार करें नियम संख्या पांच निरंतर सीखने के महत्व पर जोड देता है, सुचित निर्णय लेने और अवसरों का लाव उठाने के लिए विच्टिय रुजानों, निवेशरंग नीतियों और व्यक्तिकर्थ वितव विश्यों पर अपडेट रहें नियम 6, रेंग को बुद्धिमानी से प्रबंधित करें, रेंग या तो एक उप्यों भी उपकरनिया बोज हो सकता है, नियम संख्या 6 आप से बुद्धिमानी से कर्च का प्रबंधन करने का आग्रह करता है, अच्छे रिंग जैसे शिक्षा या व्यवसाय रिंग और खरा नियम संख्या 7 आपको बीत कालिक सोच अपनाने के लिए प्रोच साहित करता है, जब धन निर्मान की बात आती है तो धैर्या और ग्रिलता प्रमुक घून है, चुनोती पूर्ण समय के दोरान दी अपने लक्षों पर केंद्रित रहे और अलकालिक बजार के उतार चड़ा से प्रभावित होने से बचे, नियम 1 अव्यास जोखिन प्रबंधन, नियम संख्या 8 हमें जोखिन प्रबंधन का अव्यास करने की याद दिलाता है, स्वास्थ्या, जीवन और संपत्ती बीमार जैसे बीमा कवरेज के माध्यम से स्वयम को और अपनी संपत्ती को सुरक्ष एक सुरक्षा जाल होने से ये सुनिश्चित होता है कि अप्रत्याशिद भटनाएं आपकी वित्ती अप्रबती को पत्री से नहीं उताती है, नियम 9 पेशिवर सलाह ने, वित्ती जत्र दुनिया में नेवी गीत करते समय, पेशिवर सलाह नेना अमूय हो सकता है, नियम यता आपकी वित्तीय रन्नीतियों को अनुकूलित करने में मदग कर सकती, नियम 10 गीब बैक अंट में, नियम 10 हमें वापस देने के महत्व की याद दिलाता है, एक बार जब आप वित्तीय सफलता हासिल कर लेते हैं, तो इसे धर्मात कारणों में योगदान देने ही आपन सपश्ट लक्षियों को निर्धारित करके, अपने साधिनों की बीतर रहकर, बुद्धिमानी से बचत और निवेश करके, अपनी आय में विवित्ता लाकर और शिक्षित रहकर आप समृद्धी प्राप्त करने के अपने रास्ते पर हैं